नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी दर्शकों का weather alert information में। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि देश के राज्यों में अगले तीन दिनों के दौरान कहां पर बारिश होने की संभावना है और साथ ही किन भागों पर अब तापमान धीरे धीरे बढ़ने वाला है। इन सभी को आपको विस्तार से बताएंगे, पर लेकिन सबसे पहले एक बार देख लेते हैं कि कहां कहां पर इस समय वेदर सिस्टम बने हुए हैं। तो देखिए, इस समय देश के किन किन राज्यों पर वेदर सिस्टम बने हुए हैं। एक डब्ल्यूडी है जो जम्मू कश्मीर के पूर्वी हिस्सों पर है, जो कि धीरे धीरे पूर्वी दिशा की तरफ आगे बढ़ रहा है। और साथ ही एक इसका जो प्रेरित चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र था वो आगे बढ़ते हुए वो भी अब बिहार और पूर्वी उत्तर प्रदेश के ऊपर है। साथ ही एक एंटी साइक्लोन है जो बंगाल की खाड़ी में है और एक एंटी साइक्लोन अरब सागर पर है। और एक नया डब्ल्यूडी है जो धीरे धीरे अब पश्चिम से पूर्व की तरफ आए आएगा और ये लगभग 24 या 25 फरवरी के आसपास मौसम को एक बार फिर से प्रभावित करना शुरू कर। तो जैसा कि दोस्तों हमने आपको बताया था कि डब्ल्यूडी की वजह से पहाड़ी राज्यों पर भारी बर्फबारी होगी और उसके बाद ये बारिश पूर्वी माफ़ कीजिएगा पूर्वोत्तर भारत की तरफ होगी और यहाँ पर दर्ज की जाएगी। इस समय आप देख सकते हैं कि पूर्वी और पूर्वोत्तर भारत की तरफ इस समय बादल छाए हुए हैं और जो अधिक बर्फबारी है वो आपको अरुणाचल प्रदेश और इसके आसपास के हिस्सों पर दिखाई दे रही होगी। साथ ही साथ जो पूर्वी उत्तर प्रदेश है, जिनमें बिहार, पूर्वी उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल और झारखंड, इन भागों पर भी हल्की बारिश की संभावना थी, जिनमें बिहार के ऊपर अधिक बारिश की संभावना दिखाई दे रही थी, वहां पर ऐसा हुआ भी। और आप देख सकते हैं कि इस समय भी बिहार के एक बड़े इलाके पर बादल पूर्वी राजस्थान, दिल्ली और पश्चिमी यूपी के ऊपर भी कुछ क्लाउड है, पर लेकिन ये बारिश वाले बादल नहीं है, बल्कि ये हाई क्लाउड है जिनसे जो सिर्फ धूप के प्रभाव को ही कम करते हैं। देश के अन्य हिस्सों पर कोई भी क्लाउडिंग दिखाई नहीं दे रही और उन भागों पर मौसम बिल्कुल साफ है। आइए अब देखते हैं कि देश में अगले तीन दिनों के दौरान कहां पर बारिश होने की संभावना। देखिए दोस्तों, आज 22 फरवरी है और आज आप देख सकते हैं कि 22 फरवरी को देश के जो उत्तरी हिस्से हैं इन भागों पर वेदर एक्टिविटी हमें होती हुई दिखाई नहीं दे रही, क्योंकि यहाँ जो डब्ल्यूडी था वो अब आगे की तरफ मूव कर गया है और साथ ही माफ़ कीजिएगा, साथ ही इसका जो सर्कुलेशन था वो भी आगे बढ़ते हुए अब बिहार के ऊपर यहाँ पर आ पहुँचा है। क्या होगा कि सर्कुलेशन के प्रभाव की वजह से आज भी बिहार पर कुछ हल्की बारिश हो सकती है, चाहे वे इसके उत्तरी हिस्से हो या फिर दक्षिणी हिस्से, तमाम इलाकों पर बादल छाए रहेंगे और कुछ स्थानों पर हल्की बारिश देखने को मिलेगी। ऐसा ही मौसम पूर्वी यूपी के ऊपर भी रहेगा और यहाँ भी हल्की बारिश होने की संभावना 22 फरवरी को दिखाई दे रही है। जबकि उत्तर भारत के तमाम हिस्से, जिनमें पहाड़ी राज्यों से लेकर मैदानी हिस्से, इन भागों पर अब मौसम साफ हो जाएगा, पर जम्मू कश्मीर पर आज हल्की बारिश या बर्फबारी हो सकती है। जबकि मैदानी हिस्से, जिनमें पंजाब से लेकर हरियाणा, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, मध्यप्रदेश, इन तमाम हिस्सों पर आप देखें कि लगातार उत्तर दिशा से ठंडी हवाएं चलने लगी है, इसलिए इन भागों पर अब मौसम साफ हो जाएगा।
यही हवा, इन हवाओं का प्रभाव गुजरात में भी रहेगा और यहाँ भी 22 फरवरी को मौसम बिल्कुल साफ ही बना रहेगा। जो एंटी साइक्लोन है बंगाल की खाड़ी पर बना हुआ है, ये मॉइस्चर को यहाँ मैदानी हिस्सों की तरफ तो पुश नहीं कर रहा, पर लेकिन इसके प्रभाव की वजह से ये मॉइस्चर को यहाँ पर पूर्वोत्तर भारत में भेज रहा है और साथ ही यहाँ पर डब्ल्यूडी भी यहाँ से होकर गुजर रहा है। इन दोनों सिस्टमों के प्रभाव की वजह से क्या होगा कि पूर्वोत्तर भारत पर कई स्थानों पर अच्छी बारिश होगी, साथ ही इसके जो ऊंचाई वाले हिस्से आते हैं यहाँ पर काफ़ी भारी बर्फबारी होने की संभावना हमें दिखाई दे रही है। 22 फरवरी की शाम से इन भागों पर धीरे धीरे बारिश और बर्फबारी कम होने लगेगी, क्योंकि डब्ल्यूडी आगे की तरफ निकल जाएगा और ये जो एंटी साइक्लोन यहाँ बना हुआ है ये भी थोड़ा सा आगे की तरफ मूव करेगा। देश के जो दक्षिणी हिस्से हैं इनमें आ, हमारे मध्य महाराष्ट्र और साथ ही दक्षिणी हिस्से जिनमें तटीय कर्नाटक, आंतरिक कर्नाटक और तमिलनाडु, इन भागों पर भी आप देखें यहाँ भी कोई सिस्टम हमें दिखाई नहीं दे रहा, इसलिए इन भागों पर भी मौसम बिल्कुल साफ ही बना रहेगा। आगे बढ़ते हुए कल यानी 23 फरवरी के मौसम को देखें तो आप देख सकते हैं कि उत्तर भारत पर जो डब्ल्यूडी था वो आगे की तरफ मूव कर गया है, पर एक नया डब्ल्यूडी है जो इस समय अफगानिस्तान और पाकिस्तान के ऊपर आ पहुंचा है। ये सिस्टम भी धीरे धीरे आगे की तरफ आएगा और ये 24 या 25 फरवरी के आसपास जम्मू कश्मीर को प्रभावित करना शुरू करेगा। पर लेकिन ये इतना स्ट्रॉन्ग नहीं है कि यहाँ पर भारी बर्फबारी बर्फबारी दे और ये थोड़ा अपर एल्टीट्यूड से होकर ही निकल जाएगा। चूँकि डब्ल्यूडी आगे निकल गया है और इसलिए अब जो पहाड़ी राज्यों पर भारी बर्फबारी पिछले दिनों हुई है वहाँ से अब ठंडी हवाएं चलना शुरू हो चुकी है, इसलिए इन भागों पर अब तापमान गिरेगा और इन हवाओं का प्रभाव उत्तर भारत के साथ साथ देश के मध्य भारत तक देखने को मिलेगा। इसकी वजह से पंजाब से लेकर हरियाणा, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, राजस्थान और सेंट्रल सेंट्रल इंडिया में आए तो मध्यप्रदेश, गुजरात और छत्तीसगढ़, इन तमाम हिस्सों पर आप देखिए कोई भी हलचल नहीं होगी और इन भागों पर मौसम बिल्कुल साफ बना रहेगा। जो सर्कुलेशन बिहार के ऊपर था वो अब निष्प्रभावी हो गया है, इसलिए अब बिहार पर जो बारिश हो रही थी वो रुक जाएगी और यहाँ भी मौसम अब साफ हो जाएगा। साथ ही तेईस फरवरी को जो पश्चिम बंगाल है यहाँ पर आपको हल्की बारिश कुछ स्थानों पर देखने को मिल सकती है। वहीं यहाँ पर एक एंटी साइक्लोन बन गया है बन गया है और ये एंटी साइक्लोन बंगाल की खाड़ी से यहाँ इस तरीके से मॉइस्चर को भेजने लगा है। साथ ही जो हमारे उत्तर दिशा से आ रही है इन दोनों हवाओं में आपस में टकराव होने की वजह से यहाँ एक कॉन्फ्रेंस जोन डेवलप हो जाएगा, इसलिए यहाँ पर आपको आने वाले दिनों पर और अधिक बारिश देखने को मिलेगी। फिलहाल आप देखिए कि पूर्वोत्तर भारत पर तेईस फरवरी को भी बारिश का दौर जारी जारी रहेगा और यहाँ पर कई स्थानों पर अच्छी बारिश तेईस फरवरी को भी होने की संभावना हमें दिखाई दे रही है। देश के जो दक्षिणी हिस्से आते हैं इनमें देखिए कि तमिलनाडु पर हल्की बारिश है, जबकि केरल, तटीय कर्नाटक, आंतरिक कर्नाटक, इन भागों पर कोई भी हलचल नहीं होगी और यहाँ पर मौसम साफ रहेगा। चौबीस फरवरी के मौसम को देखें तो जैसा कि हमने आपको बताया था कि डब्ल्यूडी नया डब्ल्यूडी जो है वो जम्मू कश्मीर पर आ जाएगा और ऐसा ये आ भी गया है और इसकी वजह से जम्मू कश्मीर पर और साथ ही हिमाचल प्रदेश के ऊंचाई वाले हिस्सों पर आपको कुछ हल्की बारिश या बर्फबारी देखने को मिलेगी। पर लेकिन चूँकि इतना स्ट्रॉन्ग नहीं है इसलिए मौसम को कुछ खास अफेक्ट नहीं करने वाला।
पर लेकिन 24 फरवरी से जो गतिविधियां होंगी वे देश के सेंट्रल हिस्सों पर हो जाएंगी, क्योंकि यहाँ एक एंटी साइक्लोन बना हुआ है, साथ ही एक सर्कुलेशन यहाँ डेवलप हो चुका है और ये सर्कुलेशन पर्याप्त मात्रा में नमी को बंगाल की खाड़ी से भी खींचेगा और साथ ही अरब सागर से भी। इन दोनों समुद्री समुद्री तटों से जब पर्याप्त मात्रा में मॉइस्चर आएगा तो उसकी वजह से आपको 24 फरवरी को पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, छत्तीसगढ़ और साथ ही हमारे विदर्भ, इन भागों पर आपको कई स्थानों पर मौसम बदल जाएगा और यहाँ आपको हल्की बारिश देखने को। जब ये चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र प्रभावी हो जाएगा तो उसके प्रभाव की वजह से क्या होगा कि बारिश इन भागों पर और बढ़ेगी, साथ ही बारिश की बढ़ने के साथ साथ उसका स्पीड भी बढ़ेगा और ये बारिश मध्य प्रदेश तक होने की संभावना हमें इसके बाद दिखाई दे रही है। फिलहाल मध्य प्रदेश पर 24 फरवरी को कोई खास वेदर एक्टिविटी नहीं होगी, पर लेकिन हो सकता है कि एक दो स्थानों पर यहाँ हल्की बारिश हो जाए। जबकि देश के जो दक्षिणी हिस्से आते हैं जिनमें तटीय कर्नाटक, आंतरिक कर्नाटक, यहाँ पर मौसम साफ रहेगा। तो वहीं तमिलनाडु और केरल पर मौसम बदलेगा, क्योंकि यहाँ पर आप देखिए कि मॉइस्चर पहुँचने लगा है, इसलिए यहाँ पर हल्की बारिश होगी। बाकी अन्य हिस्सों पर कोई खास वेदर एक्टिविटी होती दिखाई नहीं दे रही और वहाँ पर मौसम साफ रहेगा। अंत में पूर्वोत्तर भारत में पहुँचे तो आप देखिए कि यहाँ अरुणाचल प्रदेश पर हल्के से मध्यम बर्फबारी है, जबकि शेष हिस्सों पर कोई खास वेदर एक्टिविटी होती हमें दिखाई नहीं दे रही। जाते जाते आपको ये भी बता दें कि अब जो बारिश का दौर नया स्पेल जो शुरू होगा वो देश के मध्य राज्यों से शुरू होगा और यहाँ से ये बारिश धीरे धीरे क्या होगा कि ये बारिश यहाँ से उत्तर की तरफ बढ़ेगी और आने वाले दिनों पर आपको यहाँ तक ये बारिश देखने को मिलेगी। इसके बारे में हम आपको लगातार अपडेट करते रहेंगे, तो बने रहिएगा हमारे चैनल के साथ। अभी फ़िलहाल weather alert information में अभी के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।